नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का मेरा वीडियो है मीन लगन व मीन राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का मकर राशि में गोचर क्या प्रभाव देगा। देवगुरु बृहस्पति 14 सितंबर 2021 को मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं और वो 19 नवंबर 2021 तक मकर राशि में रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति जब तक मकर राशि में रहेंगे उसका प्रभाव मीन लगन व मीन राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। मीन लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जन्म कुंडली में जो पहला भाव है जिसको हम लगन कहते हैं, उसमें अगर 12 नंबर का अंक लिखा है इसका अर्थ है आपका मीन लगन है, और अगर उसमें चंद्रमा बैठा है तो इसका अर्थ है आपकी मीन राशि। यानी अगर आपका मीन लगन है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं और अगर आपकी मीन राशि है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि मीन लगन व मीन राशि के लिए देवगुरु का महत्व क्या है। मीन लगन व मीन राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति स्वयं बनते हैं, यानी आपके गुरु लग्नेश बनते हैं और गुरु दशमेश भी बनते हैं, यानी गुरु लगन के भी स्वामी हैं और दशम भाव के भी स्वामी हैं। तो ऐसी स्थिति में केंद्र स्थान के स्वामी होने के कारण महत्व बहुत अधिक बढ़ जाता है। हाँ, ये बात अलग है कई बार अगर केंद्र के स्वामी होकर गुरु केंद्र में ही बैठे हों तो वो केंद्राधिपति दोष से पीड़ित हो जाते हैं, लेकिन अगर केंद्र के स्वामी होकर वो केंद्र में ना होकर त्रिकोण में होते हैं तो अच्छा फल देने लगते हैं। अब इस समय जो गोचर हो रहा है वो अभी तक देवगुरु बृहस्पति 6 अप्रैल 2021 से कुंभ राशि में चल रहे थे। कुंभ राशि आपके बारहवें भाव में आती है। जैसे मैं आपको बताती हूँ कि कुंडली का छठा, आठवां और बारहवां भाव जो है नेगेटिव होता है, ये किसी नेगेटिविटी का संकेत देता है। तो इस समय गुरु 6 अप्रैल 2021 से बारहवें भाव में चल रहे थे, यानी आपका लग्नेश द्वादश में चल रहा था। जब लग्नेश द्वादश में चलता है तो एक तो हम सही डिसीजन नहीं ले पाते, हेल्थ की प्रॉब्लम रहती है, हमारे खर्चे अधिक होते हैं, क्रोध की मात्रा बढ़ जाती है और हम कुछ भी प्लान करते हैं तो उसको पूरा नहीं कर पाते, हमारा काम अधूरा छूट जाता है। क्योंकि अगर कुंडली में लगन बली नहीं है, आपकी कुंडली में क्या कितने भी राज हो, अगर आपका लगन बली नहीं है, और क्योंकि अगर लगन बली नहीं होगा तो ये बात तय है कि आपको किसी ना किसी प्रकार की हेल्थ की प्रॉब्लम जरूर होगी। और अगर आपकी हेल्थ की प्रॉब्लम हुई तो आपकी कुंडली में चाहे गजकेसरी योग हो चाहे कितने बड़े योग हो, उन योगों का फल ही नहीं मिलेगा क्योंकि आप काम ही नहीं कर पाएंगे, आपका लगन ही बली नहीं है, हेल्थ ही आपकी इतनी कमजोर है। तो इसलिए कुंडली में ये देखने की जरूरत है कि गोचर में भी हमारा लग्नेश इस समय कहाँ चल रहा है। तो मीन लगन व राशि की बात करें तो गोचर में लग्नेश हमारा द्वादश चल रहा था, जिसके कारण हमारे कामों में बाधा आ रही थी। अब 14 सितंबर 2021 को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि को छोड़कर लाभ भाव में आ जाएंगे।
अब ये जो देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि को छोड़कर लाभ भाव में आएँगे, इसमें भी ध्यान रखने की बात है कि यहाँ पर गुरु मकर राशि में आ रहे हैं। मकर राशि मीन राशि की नीच राशि है, यानी आपका लग्नेश आ तो लाभ भाव में गया, यानी उसने द्वादश तो छोड़ दिया, लेकिन अभी भी वो नीच है। यानी आपके काम तो बनने शुरू हो जाएँगे क्योंकि गुरु की शुभ दृष्टि आपके पंचम पर पड़ेगी, आपके सप्तम पर पड़ेगी, आपके पराक्रम पर बढ़ेगी। गुरु की जब पराक्रम भाव पर दृष्टि बढ़ेगी तो आपकी यात्राएँ अधिक होंगी, लोगों से कनेक्टिविटी बढ़ेगी, मित्रों से आपको लाभ मिलेगा। पंचम पर पड़ेगी तो विद्या, बुद्धि, संतान ये जैसे सुख मिलेंगे। सप्तम भाव पर पड़ेगी तो पार्टनरशिप से फायदा होगा, जीवन साथी के संग संबंध अच्छे होंगे। लेकिन इसके साथ देखने की बात है कि गुरु यहाँ पर नीच के हैं, तो गुरु नीच के हैं तो हमें इसकी सावधानी रखनी पड़ेगी, जिसका मेन मीनिंग है कि अभी भी हमें हेल्थ को लेकर सावधानी रखनी पड़ेगी क्योंकि लग्नेश अपनी नीच राशि में गोचर कर रहा है। अब ये जो गुरु मीन राशि के लिए मकर राशि में प्रवेश कर कर एकादश में आ रहे हैं, ये दो तरीके दो तरीके हैं इसमें। पहली बात तो गुरु जब 14 सितंबर से 19 नवंबर तक रहेंगे तो जब वो 14 सितंबर को प्रवेश करेंगे उस समय वो वक्री अवस्था में होंगे। यानी गुरु 14 सितंबर को जब यहाँ आएँगे तो वक्री अवस्था में होंगे। वक्री अवस्था में होने के कारण वो दशम से भी इफेक्ट देंगे, यानी धनु राशि का भी इफेक्ट देंगे। तो ये तो पोजीशन रहेगी 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक, तो यहाँ हमें मिलेगा वक्री गुरु का फल। और उसके बाद जब देवगुरु बृहस्पति मार्गी हो जाएँगे तो 19 अक्टूबर से 19 नवंबर तक मिलेगा हमें मार्गी गुरु का फल। तो सबसे पहले हम बात करें 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक देवगुरु बृहस्पति जो मकर राशि में आएँगे वो वक्री अवस्था में होंगे, वो हमें क्या-क्या अच्छे फल देंगे। पहली बात, यहाँ पर गुरु वक्री अवस्था में आ रहे हैं और यहाँ पर दशम का इफेक्ट दे रहे हैं, यानी आपका लग्नेश दशमस्थ हो रहा है। लग्नेश के दशमस्थ होने का अर्थ है कि ये समय कैरियर के हिसाब से बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक आपके पास जॉब नहीं थी, जॉब मिल सकती है, आप अपनी प्रमोशन के लिए प्रयास कर सकते हैं, जीवन में आगे बढ़ने का समय है। क्योंकि दशमेश वक्री होकर और अधिक, क्योंकि जो दशम, जब गुरु जैसा शुभ ग्रह वक्री होता है तो उसकी पावर बढ़ जाती है। तो ये समय कैरियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप किसी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वर्तमान जॉब को बदलना चाहते हैं, तो आपके लिए समय है 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक, तो बहुत अच्छा समय है। बाद में आप 19 नवंबर तक भी बदल सकते हैं। ओवरऑल 14 सितंबर से 19 नवंबर तक का समय कैरियर के लिए बहुत अच्छा है। और ये जो गुरु का दशम भाव पर गोचर हो रहा है वो किसी महत्वपूर्ण घटना का संकेत दे रहा है कि आपका कोई काम होने वाला है। व्यापारी वर्ग को मैं कहूँगी व्यापार को ये आगे बढ़ाने का समय है। व्यापार में आप किसी भी प्रकार का नया निवेश कर सकते हैं, किसी काम की शुरुआत कर सकते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक गुरु की दो विशेषता होंगी। एक तो गुरु वक्री होंगे और एक गुरु नीच राशि में होंगे। गुरु नीच राशि में है तो हेल्थ की प्रॉब्लम देंगे और इसके साथ साथ गुरु वक्री भी है। तो जब लग्नेश वक्री होता है तो पुरानी बीमारी निकल कर आती है। इसलिए 14 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर तक अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। कोई पुरानी बीमारी आपको निकल के आ सकती है और आप परेशानी में पड़ सकते हैं।
अब हम बात करें 19 अक्टूबर से 19 नवंबर के बीच में जब देवगुरु बृहस्पति वक्री से हट जाएँगे और वो मार्गी हो जाएँगे। ये समय होगा जब हमारी हेल्थ की इश्यूज जो पहले ज़्यादा हो रहे थे वो थोड़े कम हो जाएँगे, हमें गुरु का पूरा लाभ मिलेगा। ये हमें समय हमारे कैरियर के लिए भी शुभ है। व्यापार में हम किसी नए नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। गुरु हमारी मनोकामना पूर्ति के भाव में बैठे हैं, तो हमारा कोई अगर काम रुका हुआ था तो हमारी वो इच्छा भी पूरी हो सकती है। धन लाभ के लिए भी समय अच्छा है क्योंकि गुरु की यहाँ पर लाभेश शनि के साथ गोचर में युति होगी और गुरु की लक्ष्मी स्थान पंचम पे भी दृष्टि होगी अपनी उच्च राशि पर। हमारे रुके हुए कामों को गति मिलेगी। अगर हमारा कोई काम रुक रहा था वो इस अवधि में तेजी से होने लगेगा। तो ओवरऑल मेरा ये मानना है कि 14 सितंबर से लेकर 19 नवंबर तक का समय मीन राशि के जातकों के लिए कैरियर के लिए शानदार समय है। उनके कैरियर में जो रुकावट आ गई थी वो रुकावट दूर होगी, काम उनके तेजी से होंगे, चाहे वो व्यापार करते हों नौकरी करते हों। लेकिन एक विशेष बात कि आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि 14 सितंबर से 19 नवंबर तक गुरु जो मकर में जा रहे हैं वो आपके लग्नेश होकर अपनी नीच राशि में जा रहे हैं, तो वो हेल्थ के लिए सही संकेत नहीं है। विशेषकर 14 सितंबर से 18 अक्टूबर तक जब लग्नेश आपका नीच राशि में भी होगा और वक्री अवस्था में भी होगा, तो इसलिए मैंने लिखा है अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इसके अलावा शनि की दृष्टि लगन पर होगी और गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पर होगी, इसलिए आपका विवाह तय होने की संभावना बनती है। अगर आपकी कुंडली में ऐसे ग्रह की दशा चल रही है जिसका आपकी कुंडली के लगन से, यानी ऐसे ग्रह की दशा जो गुरु है या बुध है या ऐसा ग्रह जो सप्तम में बैठा है या लगन में बैठा है, तो ऐसी स्थिति में आपका विवाह तय हो सकता है। गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर है, आप संतान प्लान कर सकते हैं, संतान से जुड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है क्योंकि गुरु की संतान भाव पर अपनी उच्च दृष्टि है। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है कि उनकी पढ़ाई में जो बाधा आ रही थी वो बाधा दूर होगी, उनको पढ़ाई के अवसर मिलेंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर पाएँगे। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है। प्रेम संबंधों के लिए समय अच्छा है कि गुरु और शनि दोनों पंचम भाव को दृष्टि दे रहे हैं। अगर आपके साथी से आपके संबंध खराब हो गए थे, कोई नेगेटिविटी आ गई थी, क्योंकि कहते हैं लग्नेश की लग्नेश और वो भी गुरु जैसा लग्नेश, तो उसकी दृष्टि अमृत होती है, जिस भाव पर पड़ती है उस भाव का शुभ फल देती है। तो यानी गुरु की दृष्टि पंचम भाव पे पड़ना, आपके अपने साथी से संबंध सुधरेंगे, कोई गलतफहमी थी तो वो गलतफहमी भी आपकी दूर होगी, क्योंकि गलतफहमी होने की संभावना बनती है, क्योंकि यहाँ से नवम भाव से केतु की दृष्टि भी पंचम पर है, जिसके कारण कई बार कम्युनिकेशन गैप आने की संभावना बनती है। तो मेरा यह मानना है कि मीन राशि और मीन लगन के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति जो 14 सितंबर से 19 नवंबर तक मकर राशि में प्रवेश करके आपके लाभ भाव में रहेंगे, क्योंकि गुरु जो है दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारहवें भाव का अच्छा फल देते हैं, तो गुरु उसी भाव में आ रहे हैं जिसका बहुत अच्छा फल देते हैं। तो गुरु जो ग्यारहवें भाव में आ रहे हैं वो आपके कैरियर के लिए महत्वपूर्ण संकेत है। व्यापार में लाभ का समय है, आप वर्तमान जॉब को बदल सकते हो, अगर आपके पास जॉब नहीं है आपको जॉब मिल सकती है।
बाकी सबसे महत्वपूर्ण बात कि क्योंकि गुरु 14 सितंबर से 19 नवंबर तक अपनी नीच राशि में रहेंगे, इसलिए अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। स्वास्थ्य से जुड़ी कोई ना कोई परेशानी आपको परेशान करने की संभावना बनती है, इसलिए हेल्थ का ध्यान रखिए। तो ओवरऑल काम के हिसाब से आपके लिए गोचर बहुत अच्छा है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।